नमस्कार दोस्तों, इस्टेडी अड़ा के यूटूब चैनल में आपका स्वागत है, देखिया है मैं आलसो वैरिफाइड एडुकेटर अनकाडमी तो आप मुझे अनकाडमी पे फॉलो कर सकते हैं, आप अनकाडमी का लर्निंग आप डाउनलोड करके वहाँ पे हीमंत मिसरा सर्च के लिए आपको मेरी प्रोफाइल मिल जाएगी, वहाँ पे मैं SSC और Railway Exam के लिए पूरा एक-एक जो प्रिवेस यूटूब चैनल में आपका स्वागत है, देखिये आज जो है हम कुछ जो यूपी स्टेट के जो भी सहर है, उनके उप नाम क्या है उनके बारे में ज हां से आपको कोई भी यूपी का एकजाम देते हैं तो आपको एक क्वेस्टन मिलने की पॉसिबिल्टी जो है बहुत जादा रहती है, जादा नाम नहीं है, दस-पंदरा नाम है, उनको हम अराम से याद कर लेंगे तो हमारा एक क्वेस्टन जो है, शोर हो जाएगा, और हो सके तो सेयर भी कीजेगा, जो लोग यूपी स्टेट की तयारी कर रहे हैं, चाहे वीडियो का एकजाम हो या कोई और हो, जो भी सीरियस एस्पिरेंट है, उनको जोडने की भी कोशिस कीजेगा, और हमें कुछ कमेंट मिला है कि रीजनिंग से लेके सर्फ 50 कोश्चन आए तो उसका मैं एक डेडिकेटिव वीडियो बना रहा हूं कि वीडियो में रीजनिंग से क्या-क्या पूछा जा सकता है, वो जल्दी दो-तीन दिन में आपके सामने होगा, ठेक है, तो जो भी सीरियस लोग हैं, उनको आप हमारे चैनल से जोडने कोशिस जरूर कीजेगा, च लेकिंड है आपका फिरोजाबाद, देखे फिरोजाबाद को चूडी नगरी के नाम से जानते हैं, और चूडी से अगर आप कनेक्ट कहने तो सुहागन, सुहागन लोग चूडी पहनती हैं, तो सुहागन नगरी, चूडी नगरी, सुहागन नगरी, और फिरोजाबाद का क्या famous है यह आप पता करेंगे तो आपके चूडी नगरी और सुहागन नगरी दोनों connect हो जाएगी अगला देखते हैं मतुरा मतुरा भगवान कृष्ण से related है तो कृष्ण नगरी भगवान कृष्ण जादा तर पेड के नीचे खड़ा होके बासुडी बचाते थे तो पेड भगवान वहाँ पे दाते हैं तो पंडे भी वहाँ पे होंगे तो पंडो की नगरी ठीक है ऐसे आप connect कर सकते हैं अलीगड़ किसलिए famous है ताला के लिए famous है तो ताला की नगरी बरेली में बास बास बरेली और सूर्मा नगरी यह दोनों आप connect कैसे कर सकते देखिए बास ब बास बरेली और सूर्मा नगरी लखनो लखनो का तो सभी लोग का पता होगा नवाबो का सहर है बागो का नगर है और नजागत नफासत का सहर है यह कोश्चन आया था नजागत नफासत तो यह आप याद कर लिजेगा मुरादाबाद मुरादाबाद जो है आपकी पीतल नगरी है और बरतनों का सहर है वारानसी बनारस में सबसे ज़्यादा क्या है गाट है गाटों का नगर विसुनात जी की नगरी है तो विसुनात नगरी मुच यहाँ पे मिलता है मुक्ति नगर जाड़ साड़ और पंडो का नगर वनानस को जाड़ साड़ और पांडो का नगर भी कहते हैं अगला है अलहाबाद में आपका संगम है तो संगम नगरी कुम्ब वहाँ पर लगता है कुम्ब नगरी और तिर्थ राज ये इंपोर्टेंट नाम है ये कई बार एकजाम में आए गए है कुश्टन 10 देखते मलीहाबाद मलीहाबाद के आम बहुत ज़्यादा फेमस है तो इन्हें आमों का नगर कहा जाता है गोरकपूर में गोरकताम और नात नगर कानपूर कानपूर में चमडे का उद्योग बहुत ज़्यादा है तो चर्म नगर चुकि उद्योग बहुत ज़्यादा है चमडे का तो उद्योग नगर और भारत का मांचेश्टर तो ये question आया कि भारत का मांचेश्टर किसे करते हैं तो कानपूर को करते हैं गाजियाबाद गाजियाबाद दिल्ली के बगल में है और बहुत ज़दा यहां पर उद्योग हैं तो इसको आप छोटा दिल्ली और उद्योग नगरी के नाम से जान सकते हैं अगला है अयोध्या, अयोध्या देखिए भगवान राम की जन्म अस्थली है तो तिर्थ नगर, राम नगर और राम भूमी अस्थल अगला आपका है मेरट, मेरट से हमारी क्रांती श्टार्ट हुई थी तो क्रांती नगर और कैंची नगर कन्नोज, कन्नोज में इत्र बनते हैं तो इत्र नगर या खुस्बूओं का सहर गाजीपूर, गाजीपूर जो है कासी की बहन, बनारस के ज़श्ट बगल में गाजीपूर है तो यह कासी की बहिन, रामपूर नवाबो का सहर और चाकूओं का नगर और लाश्ट है जौनपूर, सिराज-े-हिंद के नाम से जानते हैं सिराज-े-हिंद, अब इसमें से कुछ इंपूर्टन एक तो आपका जौनपूर हो गया, सिराज-े-हिंद, दूसरा आपका यह यहां पे खुस्बूओं का सहर किसे काते हैं, कन्नौज को काते हैं, थर्ड जो है आपका जो है यह भारत का मांचेस्टर, कानपूर, आमू का अगर किसे काते हैं, मलिहाबाद, तो यह कुछ important है, अगर lesson आपको पसंद आया हो, वीडियो आपको पसंद आया हो, तो please like करकी ही जाएगा, thank you everyone, मिलते हैं कुछ इसी तरह और छोटे से trick के साथ अगले lesson में